हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग आज वीश्व पखाल दिवस है हमारा ओडिशा में मात वीश तरीक को सारा वीश्व में यह जो पखाल खाया जाता है पखाल का मतलग राइस पानी पहले राइस को बना के कुकिंग करके क्या करते है कि उसको पानी में डालके कूल करके रखते हैं हमारा इधर जो 40 डिग्री 45 डिग्री सेल्सियस दूप होता है उडिशा में और अंध्रा में और हर जगा में इंडिया का उधर बहुत गर्मी में लोग बहुत कष्ट पाते हैं और इसका जो खाने से इसमें बहुत बीटामिन मिनेरेल सोगरा रहता है और लोग बहुत पसंद करते हैं तो हम लोग सोचा कि आज पखाल दिवस आप लोग को दिखाया दे जाएगा और कैसा लगेगा आप पताएंगे तो यह जो हे राइस में नहीं ड़ी डालके इसको नमोख और जो छोटा-छोटा मैंगो क और मिर्ची इसको डालके कुभल प्डू कस्ते ॉची बटाब्थ कर के दाल दिया है दो यह हो गया हमारा पुखवज इसमें जी डालते हैं तर का वहारी देते मां त Undert्व चांडर नहीं रहता है कि अ तो देखिए यह जो हमारा पॉप्रिट का फ्रई के आप और यह जो साधा जो खाते हैं जो बेजिटेरियन खाते हैं इनके लिए ड्रॉम्स्टिक आलो का फ्राई क्या है और यह प्राण और बड़ी और यह जो खीरा है इसको हम खाएंगे और आप भी बनाए ना यह जो कड़ी धूप आता है समर में हर लोग बनाते हैं और हमारा उडिशा में यह बहुत खाया जाता है और बहुत फेमस होता है इसको खाने से जो गर्मी में आपको रहत मिलेगा और अच्छा लगेगा आप कभी खाके हमें बताएं कैसा लगा मगर राइस को जो बनाएंगे उसको शफ्ट बनाएंगे ज्यादा शफ्ट नहीं जै जैसे खाके आप जैसे निगल पाएंगे ऐसा पूरा फ्राइड राइस ने जैसे नहीं बनाएं आप इसको सफ्ट ली बनाएं और उसको पानी लिम्बू दही और आम का छोटे आम का टुकड़ा डालके और खीरा डालके खा सकते हैं देखिए मैंने इधर बनाई हो और मैं बहुत सब्सक्राइब हो नहीं मेरा फामिली के लिए देखिए इधर मेरा फामिली में सब लोग खाएंगे तो मनाई हो देखिए कैसे लोगा आपको दरने बाद